Hey guys very very good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys यहाँ पर मैं बना रही हूँ खाना और खाने में आज सब्जी क्या बनने वाली है आपको दिख ही गया होगा, पनीर की सब्जी बनने वाली है। तो सबसे पहले ना मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया था और फिर दूसरे कामों में लग गई थी ना तो थोड़ा सा वो ब्राउन हो गया है, तो इसी वजह से जल्दबाजी में मैंने गैस बंद कर दिया। उसके बाद मैंने उसमें प्याज डाल दिया लंबा लंबा काट के। उसके बाद टोमेटो और वो सारी चीज़ें डालूँगी। उससे पहले मैंने इलायची और थोड़ी लौंग ली है, उसे थोड़ा सा कूट के उसमें डाल दूँगी ताकि उसका फ्लेवर अच्छा आ जाए उसमें। और उसके बाद मैं उसमें टोमेटो और फिर उसमें काजू और ये सारी चीज़ें डालूँगी। तो ये हमारा मसाला बना रही हूँ मैं ग्रेवी के लिए। ग्रेवी के लिए सबसे पहले ऐसे ही भून के फिर उसको पीस के मसाला बना लूँगी और उसके बाद फिर हमारा पनीर भून लूँगी। तो बस यही ऐसे ही मसाला बना रही हूँ और उसमें थोड़े से काजू और क्या बोलते हैं तो थोड़ा सा नमक भी ऐड करना है ताकि थोड़ा सा वो टमाटर जल्दी से गल जाए, तो इसी वजह से। और एक हरी मिर्च भी ऐड कर दी मैंने ताकि इसका भी टेस्ट अच्छा आ जाता है उसमें फिर, तो इसी वजह से। और थोड़ी देर ढक के रख दूँगी नमक डाल के और ये अच्छे से गल जाएगा ना, तो इसके बाद ठंडा होने के बाद ये मसाला पीस लूँगी और उसके बाद की प्रोसीजर आपको दिखाने वाली हूँ। काफ़ी दिन हो गए थे पनीर नहीं बना था, तो इसी वजह से मैंने सोचा चलो आज पनीर बनाती हूँ। और यहाँ पर पनीर को ना क्यूब कर लिए पनीर के और उसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया और थोड़ी सी आ, मतलब लाल मिर्च पाउडर डाली है और उसे थोड़ा सा मैरिनेट करने के लिए रख दूँगी। मैरिनेट मीन्स ऐसे ही लगा के रख दूँगी। उसके बाद उसे फ्राई करना भी है। ज़्यादा उसे ब्राउन होने तक फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करके निकाल लेना है क्योंकि फिर वो ऐसे रबर जैसे बन जाते हैं। तो यहाँ पर हमारा मसाला रेडी है अभी, स्टीम आ गई है उसे। अभी मैं डालूँगी उसे पॉट में और पीस लूँगी। तो गरम गरम ही डाल रही हूँ ताकि जल्दी से बन जाए क्योंकि मुझे जाना है कहीं बाहर, वो आपको बाद में ही पता चलेगा। और जल्दी जल्दी बनाना होता है यार सब कुछ, इसी वजह से इतना टाइम नहीं रहता है। ठंडा होने के लिए रख दो और उसके बाद फिर बनाओ, तो इसी वजह से गरम गरम पीस लेती हूँ। फिर कभी कभी ऐसा मतलब हमेशा ऐसे ही जल्दबाजी में नहीं रहती हूँ, तसल्ली में बनाती हूँ, बट कभी कभी हो जाता है जल्दबाजी होती है तो फिर गरम गरम ही पीसना पड़ता है। तो यहाँ पर आ, मैंने ऑयल डाल दिया है उसी कढ़ाई में। अभी वो जो पनीर है वो उसमें ऑयल में फ्राई करूँगी और उसके बाद जो मसाला है वो पीस लूँगी। उसके बाद जो कढ़ाई में ऑयल बचा है उसमें ही मैं ग्रेवी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर जो ऑयल है वो गर्म हो चुका है, इसमें मैंने डाल दिया अभी लाल मिर्च पाउडर, उसमें मैंने हल्दी डाल दी, जो धनिया पाउडर है वो भी डाल दिया। और उसके बाद जो मैंने पेस्ट बना के रखा था, जो अभी मसाला हम लोगों ने पीसा, वो पेस्ट मैंने उसमें डाल दिया। और अच्छे से इसे भून लेना है तेल छोड़ने तक। और अच्छे से तेल छोड़ने तक भूनने के बाद फिर उसमें पानी ऐड करना है और थोड़ा सा हल्का सा नमक आपको लगता है तो, नहीं तो हमने पहले ही नमक ऐड कर दिया था। अगर थोड़ा सा ज़्यादा आपने नमक ऐड कर दिया है तो फिर इसमें नमक थोड़ा सा ध्यान से ही ऐड करना, नहीं तो फिर हम लोगों ने पनीर को भी नमक लगाया। उसके बाद हम लोगों ने पहले मसाला भूनने के टाइम पे भी नमक डाला, मसाला गलने के टाइम पे, और और नमक डालोगे तो फिर ज़्यादा ही वो नमकीन हो जाएगा, मतलब नमक ज़्यादा ही हो जाएगा, तो इसी वजह से ध्यान से नमक ऐड करना। और बस यहाँ पर मसाला चला लिया है, रेडी हो गया है मसाला। और यहाँ पर डाल दूँगी उसमें पनीर के क्यूब्स और ऊपर से धनिया पत्ता और थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। और बस उसके बाद थोड़ी देर ढक्कन रख के पका लूँगी और बन जाएगी हमारी पनीर की सब्ज़ी। इसे आप राइस के साथ खाओ, इसे आप तंदूरी रोटी के साथ खाओ, मतलब नान के साथ खाओ, उसके बाद इसे आप सादी रोटी के साथ खाओ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप इस तरह से नहीं बनाते हो तो आप बना के ज़रूर देखना, आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। और इसके बाद ऊपर से थोड़ा सा आप मलाई भी डाल सकते हो, अच्छी लगेगी, टेस्ट अच्छी आती है उससे।
Hey guys, good morning and welcome to my channel Indian Mom Kanchan. So guys, just ऐसे ही रेडी हो चुकी हूँ, बाहर जा रही हूँ। एक्चुअली कुछ काम था तो वो कर लेती हूँ, जल्दी से आती हूँ, क्योंकि मुहूर्त नहीं निकलता है मेरे यहाँ पे। इनको ड्यूटी रहती है इनकी हमेशा, और फिर ये मेरे हाथ में नहीं लगते, तो आज हाथ में लग गया।
उस दिन जिस दिन हाथ में लगे उस दिन पूरा काम कर
हाँ तो काम करवा लो, अगर हाथ में लग जाए ये तो काम करवा लो ऐसे जो भी है।
और मैं क्या बोल रहा धूप ज़्यादा है वो ले लो ना ऐसे।
हाँ नहीं वो अभी नहीं, इसी वजह से बोल रही थी कि कार ले लो।
काला पर जाने का
कंजूस आदमी,
काल पर वो कार के लेके जाऊँगी
कंजूस आदमी है ये। हम ट्रैफिक में हम लोग जहाँ पे जा रहे हैं ना, एक्चुअली वहाँ पर गली गली में जा रहे हैं, तो इसी वजह से कार नहीं जाएगी। और कार का इतना प्रॉब्लम है कि वहाँ पर पार्क करो, एक जगह पे पार्क करो, फिर इधर उधर घूमो, और वो भी पैदल, तो इतने पैदल नहीं घूम सकती हूँ मैं, जल्दी जल्दी काम करके आना है, इसीलिए फिर बाइक से जा रहा है। चलो। और धूप इतनी ज़्यादा तेज़ है यार, कभी बारिश आती है कभी धूप, समझ में नहीं आता है क्या करें। चलो बैंक में पहुंच गए हम लोग, अभी बैंक का काम करते हैं और फिर जाते हैं मार्केट में। यहाँ का तो काम हो गया है बैंक का, अब हम लोग जा रहे हैं मार्केट में। एक्चुअली इनका थोड़ा सा क्रेडिट कार्ड का प्रॉब्लम था, कुछ तो भी झंझट हो गई थी वहाँ, तो इसी वजह से हम लोग यहाँ पे आए थे, वो हो गया काम, अभी निकल रहा है मार्केट जाने के लिए।
तो गाइज़ घर पे आने के बाद फिर शाम को ये लोग गए Mahalaxmi के दर्शन करने। मेरे पड़ोस में ही तीन घर पे Mahalaxmi थी और वहाँ पर तीन घर पे ये लोग फिर दर्शन करके आ गए। यहाँ पर सबसे पहले ये वाले घर में आए और उसके बाद दूसरे घर में मैं आपको Mahalaxmi दिखाती जाऊँगी और आप दर्शन करते जाना, आपको घर बैठे दर्शन हो जाएंगे। और मुझे भी, मैंने शूट इसीलिए करने के लिए बोला ताकि मुझे भी घर बैठे दर्शन हो जाए, क्योंकि मैं नहीं जा सकती थी, आपको तो बताया था पीरियड था, इसी वजह से थोड़ा सा वही आ, मुझे बिल्कुल अजीब सा लग रहा था घर में, अकेली मैं घर में थी और ये सब गए थे, माही भी गई थी, ये भी गए थे, अद्विक भी गया था। तो फिर मैंने माही को बोला कि शूट करके लाना ताकि मुझे सबके घर के Mahalaxmi के दर्शन हो जाए।
और उसके बाद फिर मतलब मेरा, मेरे दिल को थोड़ी सी तसल्ली मिल जाए। मैं इस बार ससुराल में भी नहीं जा पाई। आप लोगों ने पूछा था कि दिया ससुराल में नहीं गए क्या, तो इस साल ससुराल में Mahalaxmi नहीं बिठाए है डियर, क्योंकि वो मैंने आपको प्रॉब्लम बताया था, रीज़न बताया था। बहुत लोग बोल रहे थे कि नहीं बिठाना चाहिए, तो लोगों ने मान लिया घर वालों ने और नहीं बिठाए। बट मेरा कहना था कि बिठाना चाहिए था, बट पता नहीं अभी बड़े ज़्यादा समझ सकते हैं हमसे, हमें क्या है मतलब हमें इतना ज़्यादा नहीं समझ है जितनी समझ उनको होती है। तो आ, उन्होंने नहीं बिठाया तो ठीक है, इस साल नहीं तो नहीं, अभी पता नहीं अभी कब बिठाएंगे वो नहीं पता। जब भी जो भी होगा वो आपके साथ बाद में शेयर करती रहूँगी आप। और ये आप Darshan कर लीजिए Mahalaxmi के। और फिर दूसरे घर पे आए, दूसरे घर पे भी आप यहाँ के भी Mahalaxmi के Darshan कर लीजिए। थोड़ा थोड़ा प्रसाद इन्होंने तीनों घर पे लिया और बहुत अच्छा लगता है यार इस टाइम पे। बट इस साल तो अजीब सा ही लग रहा था मुझे, अकेले को ही अजीब सा लग रहा था क्योंकि बाहर निकलने के लिए मिल नहीं रहा था। यहाँ पर गणपति भी थे तो वहाँ पर भी Darshan के लिए जाने के लिए नहीं मिल रहा था। उसके बाद Mahalaxmi के लिए भी नहीं मिला जाने के लिए। उसके बाद मम्मी के यहाँ पे मैंने सोचा था मम्मी के यहाँ पे भी जाने के लिए नहीं मिला, इसी वजह से थोड़ा सा मूड ऑफ हो गया था। तो इसी वजह से व्लॉग नहीं बनाया, आगे से आपके लिए कंटिन्यू व्लॉग आएंगे। उस घर की आरती होने के बाद उस घर में प्रसाद लेके ये तीसरे घर में आए यहाँ पे, और एक ही लाइन में तीन घर में हमारे यहाँ पे Mahalaxmi बैठती है। और इतना ज़्यादा मतलब चहल पहल थी उस दिन हमारे कॉलोनी में, और मतलब लाइटिंग और ये वो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। बट घर के बाहर निकल रही थी तो मेरा मन ख़राब हो रहा था, तो फिर घर पे कॉल किया और फिर उसके बाद घर पे बातें करती रही। घर का भी प्रोग्राम था उस दिन तो Mahalaxmi का, तो उस दिन घर पे भी Mahalaxmi का प्रोग्राम ख़त्म होके सब लोग बैठे थे तो उनसे बातें की, फिर थोड़ा सा अच्छा लगा।
चलिए गाइस, बच्चे आ गए हैं वहाँ से, मतलब Darshan वगैरह करके। माही कैसा लगा आपको?
बहुत मस्त था, decoration बहुत मस्त किया उन्होंने वहाँ पे,
अच्छा लगा। लेकिन मेरी मतलब क्या बोलते हैं, तो चलो मेरे नसीब में ही नहीं था, ऐसे समझ लेती हूँ मैं। घर पे भी जाना नसीब में नहीं था और यहाँ पे भी नहीं।
मैं भी
अद्विक को भी अच्छा लगा बोल रहा है, अद्विक को तो मज़ा आया वहाँ पे जाके। और आ, मतलब ये ना भगवान और इस चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है उसे, Darshan करना और सब कुछ।
आरती बोलता है बीच बीच में।
आरती भी, आरती के टाइम पे तो उसको बहुत मज़ा आता है। तो ऐसे हुआ और मैं बैठी हूँ घर पे, ये लोग सब लोग गए जाके खाना खा के आ भी गए और बहुत ज़्यादा रौनक लग रही है हमारे कॉलोनी में आज तो। मतलब एक घर छोड़ के एक घर छोड़ के एक ही लाइन में तीन घर में Mahalaxmi है आज, और इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बट वहाँ पे जाने के लिए नहीं मिल रहा है मुझे। चलो कोई बात नहीं यार। चलिए गाइस, मैं इसके साथ ही इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। I hope आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा।
रुक जा रुक जा रुक जा।
हाँ
बेल आइकन मतलब
बेल आइकॉन दबा देना।
हाँ और शेयर और लाइक कर लेना।
हम्म।
शेयर और लाइक कर देना।
शेयर और लाइक कर देना।
हाँ।
तो चले गाइस मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then bye bye take care and love you all और हाँ इंस्टा पे फॉलो करना मत भूलेगा। इंस्टा का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया आपके लिए। Bye bye.
Bye bye.